नमस्कार है दोस्तों, छत्तीसगढ़ न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है। चार टीचर्स को किया गया सस्पेंड, शराब के नशे में स्कूल आया टीचर, एक बिना बताए लंबे समय से था गायब। कोंडागांव, छत्तीसगढ़ के कोंडागांव में अलग अलग स्कूलों में कार्यरत चार टीचर्स को लापरवाही बरतने के कारण सस्पेंड कर दिया गया है। सस्पेंड किए गए टीचर्स का नाम सहायक शिक्षक चरण सिंह मरकाम, प्रधान अध्यापक शंकर लाल नेताम, सहायक शिक्षक एलबी चीतूराम सरफे और प्रधान अध्यापक राम सिंह कुदराम हैं। कलेक्टर के निर्देश पर कार्रवाई की गई है। दरअसल कोंडागांव के कलेक्टर के निर्देश के तहत यह कार्रवाई की गई है। इन चारों निलंबित टीचर्स पर आरोप लगे हैं कि किसी ने छात्रवृत्ति के नाम पर रुपये मांगे हैं तो कोई शराब पीकर स्कूल पहुंचता था। विकासखंड शासकीय उच्च प्राथमिक शाला अदनार के प्रभारी अध्यापक राम सिंह कुदराम को स्कूल के बच्चों से जाति प्रमाण पत्र छात्रवृत्ति बनाने के लिए प्रति छात्र तीन सौ रुपये लेने की शिकायत मिली थी। जांच के बाद टीचर के निलंबन के लिए प्रस्ताव संयुक्त संचालक स्कूल शिक्षा बस्तर संभाग को भेजा गया। फरसगांव ब्लॉक के अंतर्गत प्राथमिक शाला कुम्हारपारा बंजोड़ा में पदस्थ शिक्षक चरण सिंह मरकाम को शराब पीकर स्कूल आने और पढ़ाई में लापरवाही बरतने की शिकायत लगातार मिल रही थी। मामले में तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करते हुए निलंबित किया गया है। कोंडागांव अंतर्गत शासकीय प्राथमिक शाला कोहकाड़ी के सहायक शिक्षक एलबी चीतूराम सरफे को बिना सूचना के लंबे समय तक गायब रहने के कारण टीचर को निलंबित कर दिया गया है। साथ ही फरसगांव अंतर्गत शासकीय प्राथमिक शाला सदाड़ी के प्रधान अध्यापक शंकर नेताम को पढ़ाई में असमर्थ पाए जाने पर उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया है।